हम करेंगे china की, जो हमारा दोस्त है आपका दुश्मन है, लेकिन उसकी दो तीन चीजें सर। एक तो ये सबसे पहले मुझे बताइए कि आखिर अगर सिर्फ बॉर्डर को छोड़ दिया जाए कि जहां पर के हर वक्त एक झगड़ा रहता है china इंडिया का, उसके अलावा भी क्या कोई टेंशन है? क्या ऐसा पॉसिबल है कि china इंडिया जो है वो आपस में बैठ के बात करें और ये जो लड़ाई झगड़ा है ये खत्म हो जाए?
आरजू जी, बॉर्डर के ऊपर हमारा कोई लड़ाई झगड़ा है नहीं, ना ही कोई डिफरेंस है।
हम्म।
आपको पता नहीं क्यों लगता है कि हमारे यहाँ बॉर्डर पे पता नहीं गोलियां चल रही हैं, क्या हो रहा है यहाँ पे, बॉम्ब धड़के हो रहे हैं जैसे आपके साथ होते हैं।
सर LAC पे रहता है ना सर, LAC पे हर वक्त हर वक्त कहा जाता है ना।
हाँ हाँ हाँ, मैं मैं आ रहा हूँ उसके ऊपर। ये ऐसा सुनाई देता है हमें pakistan के चैनल के ऊपर ही। एक्चुअल में हमारे यहाँ पर सिर्फ एक स्टैंड ऑफ है, कोई गोलियां नहीं चल रही। ये आपको क्या लगता है, ये जो बॉर्डर का इशू है अभी बड़ा हाईलाइट हुआ हुआ है, ये आज ही शुरू हुआ है या मोदी जी के आने के बाद शुरू हुआ है कि ये शुरू से है? ये तो नाइनटीन सिक्सटी से चलता आ रहा है कि जो वो कहते हैं कि हमने जो लेना था ले लिया, अभी और भी हमने लेना है। जैसे pakistan भी कहता है कि हमने ये तो जो लेना था ले लिया, अभी और भी हमने लेना है, क्योंकि आपका देखिए दोस्ती यारी कुछ ज्यादा ही है तो लैंग्वेज भी सेम होती है। तो इसलिए ये पहले क्यों नहीं इशू था? कांग्रेस के टाइम पर इतना इशू क्यों नहीं था? 62 से लेके 2014 तक ये ठंडा क्यों रहा, उसके बाद ही गर्म क्यों हुआ है? पहले तो हमें ये बात समझने की जरूरत है, बिकॉज कांग्रेस के टाइम पर हमारे वो हमारे अंदर घुसते गए, हर साल एक किलोमीटर दो किलोमीटर अंदर आते गए। कांग्रेसियों ने कभी कुछ बात ना उठाई ना बोले, डर के मारे बुरके में छुप कर बैठे रहे। मोदी जी ने आके बोला इनफ इज इनफ, जहां तक पोजीशंस हैं वहां तक हमारी फोर्सेस खड़ी होंगी, स्टैंड ऑफ होगा। और ये चीज china को पसंद नहीं है, इसलिए आपको ये आवाजें सुन, सुनने को मिलती हैं, ये LAC पे ये हो गया वो हो गया, बिकॉज china को जो फ्री में एंट्री मिली हुई थी वो बंद कर दी गई है परमानेंटली।
हम्म।
अब वो इस जिसको बोलते हैं वो कहता है तुम हमें आंख दिखाने की कोशिश कर रहे हो। भाई आंख क्या दिखा रहे हैं, हम अपने जमीन के ऊपर खड़े हैं, हम जो मर्जी करें, who are you to say anything. ये मोदी जी की लैंग्वेज है, मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये मोदी जी बोलते हैं। मैं अपनी जमीन पे बैठा हूँ, मेरा फौजी मेरी जमीन पे खड़ा, तू कौन भाई, पीछे हट। वो जब हम कहते हैं पीछे हट, उसको लगता है देखिए हमें दादागिरी दिखा रहे हैं मोदी जी, हम तो सुनेंगे नहीं। तो ये क्योंकि पहले कभी उन्होंने फेस नहीं किया इस चीज को, तो अब उनको म्यूजिक फेस करना पड़ रहा है। और वैसे भी हमने तो बॉर्डर के ऊपर अपने बड़े ऊंचे ऊंचे लाउड स्पीकर्स लगा के अपना इंडियन म्यूजिक दिखाया हुआ है कि हम तो भंगड़े डाल रहे हैं। उनके भी मैंने देखा है कि जो china की साइड पे उनके भी पैर, क्योंकि भंगड़े ऊपर तो देखो मुर्दा भी नाचने लगता है, तो चाइनीज भी वहां पे नाच रहे होते हैं। तो ये मोदी जी ने उनको नचाना भी शुरू कर दिया अपना म्यूजिक लगाकर। तो यही है जो उनको तंग कर रहा है, और कोई बात नहीं है।
हम्म।
एज फार एज आपने बोला कि ये झगड़ा कैसे खत्म होगा, झगड़ा है ही नहीं, china को पीछे हटना पड़ेगा, वेरी सिंपल है, and they also know it कि हमें पीछे ही हटना पड़ेगा। अब मोदी जी जब तक हैं तब तक ये बॉर्डर के अंदर जो फ्री एंट्री थी हमारी, ये बंद हो गई है। सो एक तो ये चीज हो गया। एज फार एज बातचीत, बातचीत हमारी हो रही है ऑलरेडी, 19 हमारी मीटिंग्स हो चुकी हैं, कई जगह पे उन्होंने कह दिया कि हम पीछे हटेंगे, पीछे हटना शुरू कर दिया उन्होंने, and we are happy with it. As far as trade is concern, trade हमारा चल रहा है उनके साथ और ट्रेड बढ़ता जा रहा है, रोकने की कोशिश भी की जा रही है तो भी बढ़ता जा रहा है। दैट मीन्स मिलिटरीली हमने उनको ऑलरेडी सीधा किया हुआ है, भंगड़े उनको हमने डराने शुरू कर दिए, ट्रेड हमारा चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। अभी as far as the relationship, तो ये झगड़ा है क्या फिर? अगर मिलिट्री का झगड़ा नहीं है, बॉर्डर का इतना बड़ा झगड़ा नहीं है, अगर इकोनॉमी का झगड़ा नहीं है, तो स्यापा है क्या? ये स्यापा है डोमिनेंस का। Dominance in the sense is China चाहता है कि एशिया का दादा मैं बनूं, उसके बाद मैं दुनिया का दादा मैं बनूं और अमेरिका को मैं नीचे करूं, मैं इससे ऊपर आ जाऊं और दुनिया की जो पॉलिसीज आज अमेरिका चलाता है वो china से चले, क्योंकि इनका जो नाम, ओरिजिनल नाम उसको बोलते हैं चुंगुओ। चुंगुओ का मतलब है सेंटर ऑफ द अर्थ, कि मैं मेरा नाम, वो कहता है जी मेरे तो नाम में ही सेंटर ऑफ द अर्थ है, तो सेंटर ऑफ द अर्थ मुझे होना चाहिए। कि जैसे कहते हैं कि साउथ चाइना सी में वो सारा मेरा दबदबा मेरा है क्योंकि उसके अंदर china आता है। अब मोदी जी बोलते हैं जी इंडियन ओशन में तो इंडिया आता है, दैट मीन्स पूरा इंडियन ओशन के ऊपर कब्जा मेरा हो गया क्योंकि इसमें इंडिया है। तो लॉजिक समझ नहीं आता, लेकिन ठीक है कोई बात नहीं, आ जाएगा आहिस्ता आहिस्ता। तो जो हमारी जो इनके साथ झगड़ा है आज की डेट में, वो चाहते हैं कि एशिया का दादा वो बने और अमेरिका को नीचे करके वहां पर भी दादा बने। लेकिन bharat क्या कर रहा है? bharat आज की डेट में जहां जहां पर अमेरिका अपनी स्पेस छोड़ता जा रहा है because of their weak foreign policy and economic turmoil, वहां पर bharat अपनी स्पेस भरता जा रहा है। और वहां पर china भी चाहता है कि जो स्पेस अमेरिका छोड़ रहा है वहां पर china भी अपनी स्पेस को भरे। दैट मीन स्पेस थोड़ी है, उसमें china और इंडिया दोनों ही स्पेस को भरने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं पर एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है। ये आपको किसी भी चैनल पर सुनने को नहीं मिलेगा। मैं china में रहता हूं, तो I know what is the problem here. Problem is कि भी ये सारी स्पेस मुझे मिलनी चाहिए क्योंकि मेरा नाम चुंगुओ है सारी दुनिया के अंदर, जहां जहां पे वैक्यूम है I should be the one. और bharat बोलता है भी तुम तो सिर्फ चुंगुओ हो, हम तो विश्व गुरु हैं, तो उसी कितने हैं साढ़े सामने, तो पीछे हट, है ना मोदी जी पीछे हट। तो उसमें china को दिक्कत है कि भाई जो स्पेस अकेले मुझे मिलनी चाहिए वो तुम कैसे बीच में आ गए। और अब जैसे ही उन्होंने देखा कि मोदी जी तो हटने वाले है नहीं, उन्होंने भी बोलना शुरू कर दिया कि दुनिया बहुत बड़ी है। china के वर्ड्स हैं ये कि दुनिया बहुत बड़ी है, इसके अंदर दो प्लेयर्स की स्पेस है, आप अपनी स्पेस क्रिएट कीजिए, मैं अपनी स्पेस क्रिएट करता हूं। दैट मीन्स कि जहां पर मेरा इंटरेस्ट है आप मत घुसिए, let's sit talk and then divide the world into two parts. China को लगता है अमेरिका तो गए हो, ये दोबारा नहीं सुपर पावर बनेगा, ये डिक्लाइनिंग पावर है। इंडिया राइजिंग पावर है, china ऑलरेडी एक लेवल पर पहुंचा हुआ है, वो ज्यादा राइज नहीं भी करे लेकिन नीचे नहीं आएगा, इनको ऐसा लगता है। और अमेरिका तो नीचे आने वाला ही है। तो ये अब इंडिया को बोलना शुरू कर दिया, लेट्स डिवाइड द वर्ल्ड, कुछ स्पेस आप ले लीजिए, कुछ मैं ले लेता हूँ। ये मैं बिहाइंड द सीन्स की बात कर रहा हूँ, जो बातें चल रही हैं, कहाँ तक होंगी वक्त बताएगा। ऑलरेडी जो टेम्परेचर है वो ठंडा होना शुरू हो गया है इस बातों के बाद।
मैं ये इसलिए भी पूछ रही थी सर कि कई बार ऐसा होता है कि जो इंडियन दोस्त हैं या इंडियन पैनलिस्ट आते हैं, उनसे जब बात होती है तो वो कहते हैं जी हथियार जो इंडिया लेता जा रहा है या बनाता जा रहा है, वो कहते हैं कि जी ये ज़्यादातर जो है ये हम china की वजह से बनाते हैं। pakistan से वो कहते हैं कि हमें इतना खतरा नहीं है जितना कि china साइड से है। लेकिन china और अमेरिका जो है उनकी भी देखने में आया है कि बातचीत अब शुरू हुई है, हल्के हल्के ऐसा लग रहा है कि थोड़ा एक दूसरे से रिलेशंस बेहतर कर रहे हैं। अगर ऐसा हो जाता है, china अमेरिका साथ बैठ जाते हैं, china अमेरिका जो भी डिफरेंसेस हैं अपने वो खत्म कर देते हैं, bharat कैसे देखेगा इस रिलेशन को?
मुझे लगता है आप इमरान खान को मिलके आई हैं रिसेंटली, और वहां पे वो कुछ सूंघ रहे थे और आपने भी सूंघना शुरू कर दिया, इसलिए आपको ये बातें आ रही हैं।
नहीं सर, मैंने आपको लिंक भेजे सर, मैंने बगैर सूंघे आपको लिंक भेज दिया क्योंकि वो न्यूज़ थी, तो मैंने कहा पूछती हूँ आपसे क्या पता कुछ बेहतर चीज निकल आए।
बट मैं, मैं हम्म, वो जो न्यूज आपने मुझे भेजी वो भी इमरान खान की फेवर वाला ही न्यूज़पेपर था जो कि सूंघ के ही कुछ आते थे, तभी उन्होंने वो आर्टिकल लिखा। तो मैंने कहा चलो मैं पूछ लूं कहीं आप भी इमरान खान को मिलने तो नहीं गई, लगता है ऐसा ही आपकी बहकी बहकी बातें सुनकर। लेकिन हुआ क्या है, आप चलो आप उनको सीरियसली ले, ले रही हैं उस न्यूज चैनल को जहां पे लिखा गया था, क्या लिखा था कि जी अब तो china जो सुपर पावर बन रही है, ऑलरेडी है, डिक्लेयर भी कर दिया उन्होंने कि china ऑलरेडी सुपर पावर है, अमेरिका सुपर पावर है, दोनों इकट्ठे हो गए और जो स्पेस इंडिया ने और अमेरिका ने दोनों इकट्ठे बनाई थी वो तो ठुस हो गई, और जितनी भी इंडस्ट्री china से ट्रांसफर करने की कोशिश कर रहा था इंडिया उसमें फेल हो गया, ऐसे कुछ लिखा गया उसमें ना, एक जिसको बोलते हैं सेंसेशनल न्यूज, फेंकू जो उसको बोलते हैं हम, वो वाली काम।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये जो कॉपीराइट था किसी और के पास था, वो मुझे लगता है आपके न्यूज़पेपर ने ले लिया। अब मैं सच्चाई बताता हूँ क्या है।
हम्म।
china छह साल के बाद अमेरिका में गया है। क्यों गया है? क्योंकि इसकी इकॉनमी बैठा बैठा हुआ है, ये डूब जाएंगे अगर इनको अमेरिका की सपोर्ट ना मिली।
वो तो अमेरिका की भी इकोनॉमी सर बैठी हुई है, इकोनॉमी का भी तो फट्टा बैठ गया।
china को हाँ, अभी क्या है, china को अमेरिकन मार्केट की जरूरत है एक तरफ, क्योंकि जो मटेरियल बन रहा है यहाँ पर, इसका जो मेजर कस्टमर था वो अमेरिका था।
अमेरिका से ऑर्डर आने बंद हो गए हैं, तो इसे अमेरिका की मार्केट दोबारा से खोलनी है। दूसरा, जो अमेरिकन कंपनीज china में बैठकर काम करती थी उन्होंने बाहर निकलना शुरू कर दिया है। यहाँ पर जितने भी बड़े-बड़े सुपर स्टोर्स थे वो सारे बंद होकर वापस चले गए हैं कि we do not want to work in China, पैसे भी निकाल के वापस ले गए। पहली बार है कि जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट china में होता था वो माइनस में है। दैट मीन्स जो पैसा अंदर आ रहा है वो एक रुपया आता है, बाहर निकलता है वो डेढ़ रुपया निकल रहा है। तो china के पास जो फॉरेन करेंसी वो कम होती जा रही है। उसी से डरते हुए चाइनीज प्रेसिडेंट को भाग कर जाना पड़ा अमेरिका में बोलने के लिए, माई बाप तुसी ग्रेट हो, तोहफा कबूल करो और आइए मिलकर बात करते हैं।
हम्म।
china का प्रेसिडेंट बोल रहा है मिलकर बात करते हैं, इनकी तो नाक इतनी ऊंची होती है, ये तो झुकते नहीं किसी के सामने।
हम्म।
अगर झुकना पड़ रहा है इसका मतलब है पैंट गीली है, माथे पे पसीना है, कांपे टांग रही हैं, वो वाला हाल है china का।
हम्म।
तो इसलिए वहां पे गए थे वो। तो प्लीज अंडरस्टैंड कि ऐसा कुछ भी नहीं है कि china की और अमेरिका की दोस्ती या इनकी नजदीकियां बहुत ज्यादा हो जाएंगी। दूसरी बात, आपको क्या लगता है कि आज की डेट में जब china को अमेरिका नीचे करना चाहता है, दे वांट कि china ने हमें आंखें दिखाने की कोशिश कर रही है, क्या आपको नहीं पता कि या अमेरिका को नहीं पता कि china उनको डाउन करके खुद नंबर वन बनना चाहता है दुनिया में, एक डोमिनेटिंग फैक्टर बनना चाहता है, फोर्स बनना चाहता है, क्या अमेरिका को नहीं पता? और इसीलिए अमेरिका पिछले पांच छह सालों से लगा हुआ है china को अपनी स्पेस दिखाने के लिए, तुम्हारी औकात क्या है, इसे नीचे करने में अमेरिका लगा हुआ है। और अब जब वो बिल्कुल मिट्टी में रौंद रहे हैं चाइनीज, अमेरिका टेम्परेचर को कम कर देगा?
हम्म।
पॉसिबल ही नहीं है। china को भी मालूम है, bharat को भी मालूम है, इसलिए bharat तो इसको देख भी नहीं रहा कि वहां पे क्या हो रहा है, because we know one thing about Americans, America कभी भी डूबते सूरज में पैसे नहीं लगाता।
हम्म। हम्म।
जब china बिल्कुल नीचे था तब उसने पैसे लगाने शुरू किए, बीस पच्चीस साल बहुत अच्छी तरह से china को यूज किया। अब china अपने आप को सोचता कि मैं पहुंच गया हूं उस लेवल पर। आज उन्होंने सिर्फ एक ही काम किया है, इनके माल बनाए हुए बाई करने बंद कर दिए, china सड़क पे आ गया है। तो इसलिए वो टेम्परेचर को कम नहीं करेगा, bharat समझता है इस चीज को, इसलिए हमने वो गलतियां नहीं करी जो china ने करी। china ने तो हर चीज बनाई अमेरिका के लिए, बाल्टियां, खिलौने, चम्मच, और हमने बोल दिया भैया हमें चमचों की जरूरत नहीं है, हम अपने चमचे हमारे पास बहुत है, हम खुद बना लेंगे, हमें किसी के चमचे ना बनाने की जरूरत है ना किसी को देने की जरूरत है। तो इसलिए हम चमचे बनाएंगे भी। और
जी जी, क्या हुआ?
ये, ये इंडिकेशन था कि भाई बंद कर दो।
नहीं, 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 प्लीज़ कैरी ऑन बताइए।
जैसे ही मैंने जैसे ही मैंने चमचों की बात शुरू करी तो लगता है आपके वहां पे को चमचे उछलने शुरू हो गए।
नहीं, नहीं, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं मगर सर एक चीज़ और मुझे मुझे यहाँ आपसे समझनी है कि
No no hold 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 let me let let me let me finish this first.
श्योर।
अब हुआ क्या है हुआ क्या है कि जो जो Bharat जो china ने गलती करी कि इन्होंने एक्सपोर्ट के ऊपर अपने डिपेंडेंसी रखी अमेरिका के ऊपर।
हुँ। हुँ।
Bharat जानता है अमेरिका के ऊपर ट्रस्ट नहीं कर सकते, अमेरिका सिर्फ दूसरों को यूज कर सकता है।
हुँ।
और हम भी अपने जो आसपास के जो कंट्रीज हैं उनकी गलतियों से सीखते हैं। अमेरिका ने भी, china ने भी ये गलती करी, अपनी डिपेंडेंसी अमेरिका के ऊपर रखी। pakistan ने भी ये गलती करी, अपनी डिपेंडेंसी 20-25 साल अमेरिका के ऊपर रखी। आज आपका हाल क्या है डिपेंडेंसी होने का? आज आप घर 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 कटोरा लेके फिर रहे हो। china का भी यही हाल हुआ है। इसलिए हमने अपनी जो इकोनॉमी है उसको देखा कि 60% हम खुद कंज्यूम करेंगे, 30 टू 40% ही हम एक्सपोर्ट करेंगे, ताकि अगर कल को एक्सपोर्ट के ऑर्डर ना भी आए तो भी हम अपने आप को सस्टेन कर लेंगे। दैट मीन्स कि जो china की अमेरिका की नजदीकियां हो भी रही हैं वो दिखती हैं, ये कभी भी होंगी नहीं, बिकॉज अमेरिका चाहेगा ही नहीं कि china एक सुपर पावर बनने का सपना देख रहा है, ये कभी भी पूरा हो। तो इसलिए आपके जो मुंगेरी लाल के सपने हमारे बोलते हैं यहाँ पर, आपको पता नहीं पता है पता, ये आप देखते रहिए।
<chuckles> पता है पता है सर।
और जो आप सूंघ रही हैं इमरान खान के साथ बैठ के और जो डिप्लोमेट की आपने भेजी है, आप सूंघते रहिए और मजे लेते रहिए।
नहीं, ख़ैर सर ज़ाहिर है न्यूज़ है तो मुझे आपसे बात तो करनी थी और समझना था क्योंकि आप बैठे हैं सर china में ऐसी क्या बात है। लेकिन सर दुनिया में बड़ा कुछ चेंज हो रहा है। तो अम, या जो मतलब हम लोग बातचीत करते हैं या देखते हैं तो उसी में गल्फ कंट्रीज़ में भी जो पहले समझा जाता था ना कि इनके पास तो ऑयल है, इनके पास तो गोल्ड है, इनके पास तो ये लेकिन अब कहा यही जा रहा है कि उनकी भी हालत ख़राब होने लगी है। गल्फ कंट्रीज़ जो हैं वो भी कुछ और ऑप्शंस ढूँढ रही हैं जिसमें सऊदी अरब को आपने देखा कि काफ़ी चेंजेज़ वो लेकर आए हैं, कि वहाँ पर फीमेल्स अकेली भी जा सकती हैं, ड्राइव भी कर सकती हैं और कई दूसरी चीज़ें जो एमबीएस कह रहे हैं। आपको लग रहा है कि आहिस्ता-आहिस्ता जो गल्फ कंट्रीज़ का एक होल्ड था वर्ल्ड के ऊपर ऑयल को लेकर और कई चीज़ों पे, क्या वो ख़त्म होने लगा है या ख़त्म हो जाएगा?
देखिए, जैसे मैं देखता हूँ कि दो बड़ी कंट्रीज हैं जो ऑयल को इंपोर्ट करती हैं, उसमें कंट्रीज का नाम है china और इंडिया।
हुँ। हुँ। हुँ।
अब हम china को देखते हैं अगर, तो china ने ऑलरेडी बोल दिया कि भी हम 2030 तक सारी जो हमारी जो गाड़ियां हैं ये सारी इलेक्ट्रिक पे चलेंगी।
हुँ।
जो हमारी इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन है वो आइदर न्यूक्लियर से आएगी या हाइड्रोजन से आएगी, सोलर से आएगी या विंड से आएगी। दैट मीन्स हम ऑयल से बाहर जा रहे हैं।
हुँ।
Bharat के अंदर ऑलरेडी जो हमारे नितिन गडकरी जी हैं उन्होंने बोल दिया कि हमारा टारगेट है अगले पांच साल में हमने ऑयल को खत्म करना है, उसकी कंजम्पशन को। We will go into electric और हाइड्रोजन। सोलर के ऊपर हम ऑलरेडी आ चुके हैं। दुनिया के सबसे बड़े सोलर प्लांट्स Bharat के अंदर हैं। china को भी बीट कर दिया हमने इसमें। तो दैट मीन्स कि हमारा और china का दोनों का अभी कंपटीशन है कि पहले ऑयल को खत्म, जो कंजम्पशन है उसको खत्म कौन करेगा।
पाँच साल एक कंट्री की हिस्ट्री में कोई ज़्यादा नहीं होते और सऊदी अरेबिया को दिखता है कि दुनिया हाइड्रोजन, सोलर इनके ऊपर जा रही है। दैट मीन्स अगर उनके पास 20-25 साल का तेल पड़ा भी है, वो पड़ा का पड़ा ही रह जाएगा, उसे कोई यूज ही नहीं करेगा। इसलिए उन्होंने भी अपने आप को खोलना शुरू कर दिया to connect with the world. देखिए, जब तक ऑयल के पैसे आ रहे थे, इन्होंने अपने आप को क्लोज रखा हुआ था कि हमें दुनिया की जरूरत नहीं है, दुनिया को हमारी जरूरत है।
हाँ। हुँ। हुँ।
लेकिन इनको अरबियों को पता लग गया अब हमें दुनिया की जरूरत पड़ेगी, इसलिए ये खोल रहे हैं अपने आप को। अगर वो आज एक मॉडर्न सिटीज बनाने की बात करते हैं तो उसका रीजन है to attract the whole world. उन्होंने देखा कि जैसे दुबई ने दुनिया को अट्रैक्ट किया, अब दुबई एक हब है, तो वैसा ही अब एमबीएस भी चाहते हैं कि मेरे पास भी यहाँ पर एक नहीं पांच छह दुबई हो, ताकि टूरिज्म आए, लोग आए यहाँ पर, एटलीस्ट और कुछ नहीं है तो एक you know trade free zone बन जाए, ताकि जैसे दुबई में तरक्की हुई है तो मेरे यहाँ पर भी पैसे आते रहें। तो चक्कर सारा पैसे का है कि आज तक
तो सर अच्छी बात है ना ये तो। सर ये अच्छी बात है ना।
मैं खुद ही बोल रहा हूँ कि अगर वो अपने आप को खोलते जा रहे हैं, इंसान बनने की कोशिश कर रहे हैं, दुनिया के साथ कनेक्ट होने की बात करते हैं,
हाँ।
हुँ।
लेडीज को उन्होंने हक देना शुरू कर दिया। ये बेशक मजबूरी का नाम हम ये इंडिया में बोलते हैं, मजबूरी का नाम महात्मा गांधी, बेशक, क्योंकि <clears throat> महात्मा गांधी इसलिए बोलते हैं कि नोटों के ऊपर महात्मा गांधी छपा होता है हमारे यहाँ पर, तो मजबूरी का नाम नोट है।
हुँ।
तो वही हाल उनका भी है, उनकी मजबूरी है जिसके कारण करना पड़ रहा है। But hats off to MBS, उसने एटलीस्ट एक अम, सारे जो नॉर्म्स हैं, जिसको बोलते हैं कि ये भी हराम वो भी हराम, हर चीज तो हराम है आपके यहाँ पर, तो उससे बाहर निकलकर सारे रेडिकलाइज्ड लोगों से ऊपर जाकर किसी की परवाह ना करते हुए जो उसने बंदे ने स्टेप्स लिए हैं सराहनीय हैं।
हुँ। हुँ।
कि जो 1400 सालों में काम नहीं हुआ उसने बंदे ने करके दिखाया कुछ सालों में, दिस इज रिमार्केबल.
लेकिन सर लेकिन सर खैर वर्ल्ड का दुनिया को सर बदलना तो पड़ेगा वर्ल्ड को टाइम के साथ-साथ, ऐसा नहीं है ये सिर्फ गल्फ कंट्रीज की बात नहीं है, ब- सभी लोगों की बात कर रही हूँ, सारी ही कंट्रीज की बात कर रही हूँ कि हर जगह पर कुछ ना कुछ चेंजेस जो हैं वो तो अब आ ही रहे हैं, इसलिए कि ज़रूरत है, जाहिर है जैसे आपने भी कहा कि अब वो पुरानी चीजें नहीं चलेंगी, अब ऑयल भी खत्म हो रहा है और भी कई चीजें।
हम्म।
लेकिन सर लास्ट में अमेरिका को बहुत तोप समझा जाता था, मतलब हम तो बचपन से सोचते हैं, सुनते आ रहे हैं ना कि जी वर्ल्ड पावर है और ये है वो है, लेकिन अब अमेरिका की हालत जो खराब हुई है उसमें आपको लगता है उनकी कोई ऐसी पॉलिसीज रही है जिसकी वजह से इनकी हालत हुई है, या ऐसा होना ही था?
देखिए आरजू जी, आपने बोला कि हमने बचपन से सुना कि अमेरिका बहुत बड़ी तोप है क्योंकि वहां से तोपें आपके पास आती रही हैं, तो आपने वो सोचना हुआ है कि इसलिए आपको लगता है कि बहुत बड़ी तोप है क्योंकि सारी बड़ी बड़ी तोपें आपके पास ही आई बीस पच्चीस साल, तो ये जाहिर है मैं समझ सकता हूँ कि ऐसा स्टेटमेंट आपके दिमाग में क्यों आया है। बट एनीवेज, अमेरिका वाकई में तोप भी है, दुनिया की सबसे बड़ी तोपें भी बनाता है, लेकिन जब आप इतने साल सिर्फ अपनी जेबें भरने के लिए। आप कभी किसी के साथ युद्ध में बैठे हो, 20-20 साल आपने अफगानिस्तान में लगा दिए, उससे पहले आपने इराक में लगा दिए, उससे पहले कोई दुनिया का ऐसा कंट्री नहीं है जहाँ पे आपने पंगा ना लिया हो, टांग ना फंसाई हो।
हुँ।
और ये पैसे आपने बिलियंस ऑफ डॉलर्स नहीं, ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स आपने खर्चे हैं।
हुँ। हुँ।
तो जब ऐसा ही आप काम करेंगे तो फिर आपकी इकोनॉमी कैसे बढ़ सकती है, वो नीचे आनी ही थी। और यही रीजन है एक जिसके कारण जो आपका फोकस आपकी कंट्री को बढ़ाने के लिए लगाना चाहिए था, आपने युद्ध में लगा दिया, इसीलिए वो नीचे आए हैं। उसके बाद जो इन्होंने डोमिनेंस करने की कोशिश करी भी मैं दादा आपको मेरी बात सुननी पड़ेगी, उसके कारण क्या होता है कि आपने दोस्त कम और दुश्मन ज्यादा खड़े कर लिए। और ये तो सिर्फ उनकी इकोनॉमी बहुत स्ट्रांग है, बड़ी है, कंजम्पशन की मार्केट है, जिसके कारण वो सर्वाइव कर रहे हैं और फाइनेंशियल मार्केट के ऊपर इनकी पकड़ है। डॉलराइजेशन इन्होंने किया हुआ है, जिसके कारण इनको एक नेचुरल एज है पूरी दुनिया के ऊपर, जिसके कारण दे आर सर्वाइविंग। अदरवाइज जैसी उनकी पॉलिसीज हैं, नीतियां हैं, सोच है, मुझे नहीं लगता कि और कोई कंट्री होता तो इतनी देर के लिए सर्वाइव कर सकता था। ये तो इनको थैंक्स करना चाहिए अपने जो 50 60 इयर्स 100 इयर्स पहले जो इनके हुक्मरान थे, जो पॉलिसीज ऐसी बना के गए कि भाई बिना काम किए भी इनको पैसे आते रहेंगे, तो इसी के लिए ये सर्वाइव कर रहे हैं। देन जितनी टेक्नोलॉजी के ऊपर ये काम किया इन्होंने, जो पहले करते थे, अभी तो इनके पास टेक्नोलॉजी के ऊपर इतनी पकड़ नहीं है जितनी मैं आज ही हुआवे जो कंपनी है उसके मैं उसमें गया था फैक्ट्री के अंदर, मैं विजिट था मेरा उसके अंदर, जो उन्होंने अभी मोबाइल बनाया है, दे शोड मी कि भाई एप्पल का फोन जो है और इनके फोन में जमीन आसमान का फर्क है।
हुँ।
एप्पल तो अभी भी बोलता है कि हमने जी सी टाइप आपको चार्जर दे दिया, ये तो एप्पल की अचीवमेंट है कि हमने सी टाइप आपको चार्जर दिया है।
हुँ।
और ये क्या बात करते हैं कि आपके अगर आपके फोन के अंदर इंटरनेट नहीं है तो आप उसको सैटेलाइट के साथ कनेक्ट करके आपका इंटरनेट बंद नहीं होगा।
हुँ। हुँ।
और उन्होंने मुझे अखरोट जो होता है, अब मुझे नहीं मालूम आपके अखरोट को क्या बोलते हैं, अखरोट उन्होंने अपने मोबाइल से तोड़ के दिखाया स्क्रीन स्क्रीन के साथ, जैसे अवर स्क्रीन।
सर अखरोट को अखरोट ही बोलेंगे ना, और क्या बोलेंगे हम?
मुझे नहीं मालूम ना कि मुझे नहीं मालूम अगर उर्दू में क्या बोलते हैं, तो भी मैंने कंफर्म करने की बात करी है क्योंकि ओके ओके तो अखरोट जो है उसको उन्होंने तोड़ा अपने मोबाइल की स्क्रीन के साथ, एंड स्क्रीन के ऊपर स्क्रैच तक नहीं आया।
सर यही क यही कहते हैं सर।
कहते हैं कि हमारी जो स्क्रीन है it is ten to twenty times more stronger, ये टूट ही नहीं सकती, इसके ऊपर से गाड़ी निकाल दीजिए। तो China is now going into that games. तो इसलिए अमेरिका ने जो टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करता था वो कम कर दिया है, इसीलिए now they are going down, और कोई रीजन नहीं है।
हुँ। बिल्कुल ऐसा ही है, लेकिन बहरहाल अ, पहले लोग ये भी बहुत कहा करते थे कि जब 2 सुपर पावर थी, रशिया।